हाँ जी बच्चों फिर से स्वागत है आपका इस वीडियो में जैसे कि पहली वीडियो में हमने समझा और जाना कि पद परीचे क्या है पद और शब्द में क्या अंतर है शब्द को पद कब कहा जाता है और क्यूं कहा जाता है कौन सी व्याकरनिक एकाईया है जिनके आधार परीचे देना होता है और पद परीचे हमारा विशे तैयार होता है तो आए कुछ उधारनों से इस पद परीचे के विशे को समझना और सरल बनाते हैं जैसा कि आप देख रहे हैं यहा पर इथ वाक्य लिखा है हम दिल्ली गर्द यहां पर मैंने दिल्ली शब्द को दिली को परीचर देना है डिली हम चानते हैं एक संग्या है तो हम क्या परीचर जबसुता है नगे संग्या कौन से शंग्या वीखतिवचक संग्या के सभी भेदों में से वीखति जाती वाचक भावचक संध्या में से यह है व्यक्ति वाचक संध्या उसके बाद हम इसका लिंग और बचन बताएंगे लिंग स्त्री लिंग या नपूसक लिंग बचन एक बचन और फिर हम बताएंगे कारक कारक या जो हम वेकतिवाजक सन्या, स्चिरिए या नपुन्सक लिट एक बजन कर्ता कार्ण प्रिज़ से समझ लेते हैं वेकतिवाजक सन्या, एक बजन, नपुन्सक लिट और कर्ता कार्ण अगला वाक्य है वह जा रहा है यहाँ पर एक आंके चब है वह तो वह आप सोचे कौनसा व्याकरनिक भेड है जो शब्द संग्या के स्थानद पर प्रियुक्त होते हैं उनको क्या केते हैं सरना तो यहाँ पर वह है हमारा सरना सरनाम को कौनसा में दुआई पुरुषवाचक सरनाम जैसा कि पहले बताया था हमने कि भेड पताने के बाद हम क्या पताएंगे लिंक और वचल अब कर्ता का संब्द यहाँ पर यह कर्ता कारक है क्योंकि हम क्रिया के अधार पर इसका संब्द जाए सकते हैं अगर यहाँ पर होता जा रही है तो यहाँ पर होता कौंसELing होता स्त्रीलिंग लेकिन यहां पर कॉरता कारक पुलिंग है तो क्या हुआ पुरुषवाचक सरनाम कर्ता कारक पुलिंग और एक वजड इसी तहरे से हमारा अगला उढरन है बागीची में सुन्दर फूल खिले है विशेशन तो आप तो याद ही होंगे विशेशन क्या होते हैं वो शब वो शब जो संग्या या सर्वनाम की विशेश्टा पताते हैं वो शब जो संगय या सवनाम के गुण उनकी किसी भी प्रकार की विशेष्टा, दोश के बारे में उनको उजागर करते हैं, उनको व्याख्याईट करते हैं, अब यहां पर मैंने लिखांकित किया है सुंदर, जो कि किस से पहले लिखा गया है? फूल से पहले, तो फूल यहा एक वचन और नपुन्सक लेगे, इसी प्रकार हमारा अगला उधारण है, बच्चे खेलते हैं, यह बाद तो हम सभी को पता है कि हिंदी में किसी भी वाक्य की पूर्ती क्रिया के बिना नहीं हो सकते, वाक्य के अंद में क्रिया का आना अवश्यक ही है, अवश्यम भावी ह अब तो पता ही चल रहा है कि खेलते क्या है, क्रिया, कौन सी क्रिया, हम यहाँ पर रचना के अधार पर बताएंगे, क्रिया अकर्मक है या सकर्मक, अकर्मक और सकर्मक क्रिया क्या होती है, जब क्रिया का प्रभाव कर्म पर पढ़ता है, तो वो है सकर्मक क्रिया, और अग कि वर बंड़ा है, फ्रकूष इसके लिए की वर्ड क्या है, हम कि रिया से प्रश्नी लगाए कर प्रूश सकते हैं किस को वची खेडते हैं, वच्चे किस खेलते हैं। तो यहां पर हमारे पास है अगर्मक क्रिया बचन बताएंगे खेलते हैं बहुत सारे बच्चे इसका मतलब बहु बचन और क्या बताएंगे लेंगे इसमें कुछ भी हो सकता है पुलिंग हो सकता है और स्ट्रीलिंग हो सकता है और इसके इलावा हम क्या बताएंगे? काल ताल कौम सा है? वर्तमाल काल आशा करथे हूं, आपको इसा मज आरहा हूं SHE हारा अग्ला बाग्य है राम ने रामन को मार रहा रहा यह रहा सबसे प्रिय उदार्ण है जिसमें बड़ी सरलता से आप चीजों को अपने सामने देख सकते हैं करता ने कर्म को माल रावन यहां पर क्या है कर्म और परीचे देते समय हम बात की शिरुवार कैसे करें रावन विक्तिवाचक संया एक बचन पुली कर्म कारक समझारी आपको मिलबर कर्ता ने कर्म को मारा कर्ता विभक्ति चीनगर हम याद करेंगे कर्ता ने कर्म को करन से अपदान से संप्रदान के लिए तो यहां पर कर्ताने कर्म को मारा रावन विक्तिवाचक संग्या एक वचन पुलि कर्म कारत इस दिश्री से देखा जाए तो यहां पर मारा क्रिया जो है उसका परीचा अगर हम देंगे तो क्या बोलेंगे सबकर्म क्रिया एक वचन गूत काल और कोलिक इसके रावा अन्य उधारनों से भी हम इस चीज को और आगे समझते हैं हमारा अगला उधारन है लोग दीरे दीरे जा रही थे कैसे जा रहा है थे दीरे दीरे ने कांकित पर क्या है दीरे दीरे अब मैना आप से प्रेश्न भी किया कैसे जा रहे थे दिरे दिरे तो इस बात का हमें अन्दाजा है इस बात को हम जानते हैं कि जो शब्द क्रिया की विशेष्टा बताते हैं वो क्या किलाते हैं क्रिया विशेष्ट तो सभाविक है यहां परिपद इसका परिचे क्या है क्रिया विशेष्ट जब क्रिया विशे परिमान वाचक क्रिया विशेशन और काल वाचक क्रिया विशेशन यहाँ पर दीरे-दीरे हमारा है जैसे कैसे जा रहे थे दीरे-दीरे जा रहे थे यानि रिति वाचक क्रिया विशेशन तो परिचे कैसे देंगे रिति वाचक क्रिया विशेशन और जा रहे थे क्रिया की व वा रे खाम्कित क्या है वा यानि यानि इस को एंगलिष में बोलते हैं हिंटरजेक्शन और हैं विस्मयादी बोधक। और ये आप तो दिख भी रही है यहां पर यह विस्मयादी बोधक चन्बी है. तो इसका परीची कैसे थेंगे? विस्मयादी बोधक अबवे. यसे मैं आपको पैले भी पताया कि ये सब ही क्या है? क्रिया विशेशन, समुच्य बोधक, संबंद बोधक, विसमयादी बोधक, निपात, क्या है अब्वे यहाँ पर यह होगा विसमयादी बोधक अब्वे और किस भाव्य विक्टी कर रहा है प्रशन सा शूजग अगला वाक्य है आजकल पैसे के बिना कोई नहीं पूछता के बिना संबंद बोधक अब्वे संबंद यानि जो वाक्य के सभी पदों का आपस में संबंद जोड़ते हैं संबंद बोधक कहला दे हैं यह हमारा है संबंद बोधक अब्वे और वाक्य आजकल पैसे प्लस कोई नहीं पूश्टा इन पदों का आपस में सम्बन जोड रहा है अगला वाक्य है कुछ तो लाओ तो यानि निपाथ निपाथ क्या होते हैं बल देने वाले कुछ पद जो की अर्थ में एक प्रिकार का मलागात यानि एक दबाव उत्पन करते हैं जैसे इस वाक्ये को मैं ऐसे बे लिख सकती हूं कुछ लाओ लेकर अगर मैं कहना चाहती हूं कुछ उसमें बल देकर बोलना चाहती हूं अपनी बात को कुछ तो लाओ यहां पर यह हमारा कहलाएगा निपाथ अवे हमारा अंतिम बाक्य है मैं सोच रहा था परंतु नहीं गया परंतु फिर से अवे अवे कौन सा है समुच्चे बोध कंजक्शन यानि समुच्चे बोध की विशेषता आपको पहले से ही क्यात है समुच्चे बोध की विशेषता या शब्द वो होते हैं जो दो वाक्यों को आपस में जोडते हैं और यदि उन विशे बोध की शब्दों को बीच में से खटा दिया जाए तो दोनों वाक्यों का अपना स्वतात्र अस्तित्व होज़ता है यहाँ पर परंदु क्या है समुझ्य बोधक अवे और कौन से दू वाक्यों को जोड़ रहा है मैं सोच रहा था और नहीं गर तो बच्चों आपने देखा जैसे मैंने शुरू में ही बोला था कि पत परिचे क्या है जब बाके में शब्द प्रुक्त होते हैं तो वो पत कर उपले लेते हैं और इन पदों का जब व्याकरनिक नियमों के अधार पर परिचे दिया जाता है तो वो पत परिचे कहलाता है इन विबिन उधारनों द्वारा मैंने आपको ये सिखाया कि ये परीचे किस प्रिकार दिया जाता है आशा करती हूँ कि विबिन वाक्यों के अभ्यास द्वारा आप इस विशे को इस विशे की प्रैक्टिस करने की इस विशे का अभ्यास करने का प्रैत्न करें पत्परीची के इस विशे को बहुत अच्छे से सीखने के लिए अपने मन से किसी भी प्रकार का डर निकालने के लिए क्योंकि मैंने आपको पहले ही बताया है बोर्ड एक्जाम में एक प्रश्न चार अंगों का आता है और ये चार अंग किसी भी तरह से हम ना खो दें इसके लिए बहुत अवश्यक है बहुत जरूरी है कि हम इन सभी व्यागर्मिक एकायों को बहुत अच्छी तरह से समझ लें याद कर लें इनके भेदों को बार-बार याद करें और अपने नोट बुक में लिखकर इनका अभ्यास करें आशा करते हूं इस कप्छा के जर्ले आपको इस विश्यक को समझ ले में बहुत हद तक सहेता मिलें